तो ये दूसरा वाला पेपर है भूगोल ज्योग्राफी का। भूगोल ज्योग्राफी दो पेपर होता है, पेपर वन पेपर टू। तो ये जीएस ये ज्योग्राफी ऑप्शन का दूसरा वाला पेपर है, भारत का भूगोल वाला। पहले पेपर में क्या था वही प्राकृतिक भूगोल, मानव भूगोल, दो प्रकार के उसमें टॉपिक हैं। और ज्योग्राफी पेपर टू में एक टॉपिक है भारत का भूगोल। तो इसकी क्या क्या क्वेश्चन है उसका भी डिजाइनिंग वैसे ही है जैसे उसमें था। सारे क्वेश्चन करने, पाँच पहला प्रश्न और पांचवा प्रश्न जो है उसको करना ही है। बाकी खंड में से एक एक प्रश्न करना है, यानी कुल मिलाकर के चार प्रश्न में करने हैं। और दो प्रश्न में पाँच पाँच रहता है, यानी कि दस क्वेश्चन ये, और बाकी दो में तीन तीन रहता है, यानी कि तीन तीन छः, यानी सोलह वाला प्रश्न जो है लिखना होता है।
अच्छा, इसमें अब बीस नंबर के भी प्रश्न आंसर देने हैं ना?
हाँ, बीस नंबर की भी प्रश्न है, पंद्रह नंबर के भी हैं, दस नंबर की भी हैं।
ये इस बार आया है ना?
हम्म, पहले से ही ऐसे वैसे। और जैसे खंड ए में यह पहला वाला प्रश्न एकदम अनिवार्य है। पहले में भी ए है जिसमें ये सारा करना है, मैपिंग वाला सेक्शन है ये। फिर पहले का बी है, सी है, ये सारे क्वेश्चन हैं इसी पहले वाले में ही। देखिए मैपिंग में क्या पूछा है, कुछ जो पढ़े आता है कि नहीं उसमें से। आपको दिए गए भारत के रेखा मानचित्र जो मैप दिया, निम्नलिखित सभी की स्थिति को अंकित कीजिए और अपनी पुस्तिका में जो क्यू सी मतलब कि question cum answer sheet Q C A, यानी ऐसा सीट रहेगा जिसमें क्वेश्चन रहेगा, उसके नीचे स्पेस दिया रहेगा आंसर लिखने के लिए, वो क्यू सी ए पुस्तिका में इन स्थानों जो स्थान है इन स्थानों में से प्रत्येक का बारे में तीस शब्द लिखना है। उसके बारे में तीस शब्द क्या लिख सकते हैं, चाहे उस स्थान की भौतिक जो विशेषता है उसके बारे में लिख दिए, या वाणिज्यिक कमर्शियल क्या है उसके, इकोनॉमिकल, इकोलॉजिकल, एनवायरमेंटल, कल्चरल महत्व की जो भी चीज़ें समझ में आती हैं, इनमें से कोई भी चीज़ें आप मिला करके तीस शब्द में उसके बारे में यानी तीन चार वाक्यों में लिख देना है और मैप में उसको इंडिकेट कर देना है। तो ऐसे इसमें कितने हैं, दस हैं। तो दस के दसों को दिखाएंगे तो समझ लीजिए दस नंबर इसमें मिल गया। तो पहला इसमें
दस नहीं बीस नंबर मिलेगा।
बीस, अच्छा बीस नंबर एक क्वेश्चन दो का है, यानी एक हो गया अपना मैपिंग में दिखाने का और एक हो जाएगा अपना उसके बारे में तीस शब्द लिखने का, तो दो नंबर।
मतलब चार सौ वर्ड कम से कम लिखना पड़ेगा।
चार सौ वर्ड, हाँ तीस के हिसाब से अगर देखें तो तीन सौ, हाँ तीन सौ चार सौ कर लें, चालीस शब्द।
हम्म,
तो पहला प्रश्न वधावन, वधावन कभी सुना है?
क्या होता है?
पता नहीं। फिर एक सलखन, वधावन सलखन, चलिए इसको देख लेंगे सब गूगल पे। एक कुर्ग, कुर्ग कौन सा स्थान है? कुर्ग जैसे लग रहा है कि कर्नाटक में कोई स्थान है क्या?
हमको नहीं आइडिया।
कर्नाटक में सोना की खाने हैं ना, सोने के खाने, कुर्ग, हट्टी, ऐसे करके कुछ खाने हैं। तो कुर्ग जो है मुझे जैसे लग रहा है कि ये कर्नाटक कोई जगह है जहाँ सोने के लिए प्रसिद्ध है। देखना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा। तो एक हवा लगा थोड़ा बहुत, फिर एक महो महो,
बंगाल साइड है क्या?
पता नहीं। महो तो आ, कोई साइंस में महो एक आता है, सुने हो गया महो ऐसे करके शायद उसका सिंबल बनता है। साइंस में आपने पढ़ा होगा कक्षा दस में, ऐसे करके ये ऐसे करके साइन होता है, इसको बोलते हैं महो। ये इलेक्ट्रिसिटी वाला जो चैप्टर है उसमें ऐसा बनता है, लेकिन महो ज्योग्राफी में कहाँ है इसका तो अंदाज़ा नहीं है। फिर उमरोई, उमरोई इसके, फिर तुतुकुड़ी, तुतुकुड़ी सुना कभी? तुतुकुड़ी। फिर बारगढ़, ये भी नहीं सुना।
राजस्थान साइड है क्या?
बारगढ़ रामगढ़ है राजस्थान साइड में। रामगढ़ जहाँ पे रानी अवंतीबाई लड़ी थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, है ना।
रामगढ़ यहाँ है, रायगढ़ बिहार में है।
हाँ,
रानी लक्ष्मीबाई कहाँ से लड़ी
रानी लक्ष्मीबाई झांसी से लड़ी थी,
थी? झांसी से लड़ी थी, लेकिन
वो कहलाता है बुंदेलखंड।
रायगढ़ का दुर्ग भी तो वहीं कहीं है।
रायगढ़ का दुर्ग है महाराष्ट्र में, जहाँ पर पैदा हुए थे शिवाजी सन 1627 ईस्वी में, और उनकी मृत्यु 1680 में हुई थी।
हाँ रायगढ़
मराठा साम्राज्य के संस्थापक थे छत्रपति शिवाजी शाहजी भोसले।
याद आ याद आ गया याद आ गया।
अटल सुरंग, ये तो पता है अटल सुरंग। अटल सुरंग जम्मू कश्मीर में नहीं, अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर जरूर बना है, बनवाया उन्होंने नहीं था, बनवाया है इसको, इसका उद्घाटन किया है श्री मोदी जी ने, इसका उद्घाटन किया है।
अटल बिहारी वाजपेयी द्वारा बनवाई गई थी ना?
अटल सुरंग, अटल सुरंग इधर है, इस वाले इलाके में, जम्मू कश्मीर में, इधर वाले इलाके में जो आज के लद्दाख में पड़ता है।
इसमें क्या बात है?
इसमें क्या है कि जैसे अगर स्ट्रेटेजिक स्ट्रेटेजिक पोजीशन देखें यहाँ पे, तो इस वाले क्षेत्र में कनेक्टिविटी बंद हो जाती है जब बर्फ़बारी होती है, ठंडी के सीजन में ना कनेक्टिविटी ख़त्म हो जाती है। तो यहाँ से जो भी रसद सामग्री पहुँचाना होता है सेना को, पहुँच नहीं पाता है। तो अटल सुरंग यहाँ पे बनाया गया है, वो अंदर ही अंदर पहाड़ों को खोद करके अटल सुरंग बनाया गया है ताकि कनेक्टिविटी जो है बन सके इधर से उधर। तो अटल सुरंग जो है वो एक प्रकार से रणनीतिक महत्व का एक क्षेत्र है। अगला प्रश्न, गुरु शिखर बताइए। गुरु शिखर कहाँ है? गुरु शिखर है राजस्थान में, जो एक अरावली श्रेणी जाती है, अरावली श्रेणी जो कि करीब करीब साढ़े सात सौ आठ सौ किलोमीटर लंबा है, थोड़ा सा गुजरात में, बहुत बड़ा हिस्सा राजस्थान में और थोड़ा सा हिस्सा जो है दिल्ली में पड़ता है। दिल्ली में इस अरावली वाले रेंज को कहते हैं अरावली, दिल्ली रिज कहते हैं। अरावली का वो हिस्सा जो दिल्ली में जाता है उसको कहते हैं दिल्ली रिज।
तो इसी राजस्थान में अरावली वाले रेंज पे एक एक शिखर है, जो अरावली रेंज का सबसे ऊंचा शिखर है। इसी का नाम है गुरु शिखर। और इस गुरु शिखर के पास जो है माउंट आबू पड़ता है राजस्थान में, जो कि जैन मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। तो इतना लिख देंगे, तीस शब्द पूरा हो गया, मैपिंग भी दिखा दिया। एक है बूमला। बूमला बूमला दरअसल एक दर्रा है। अरुणाचल प्रदेश में जो प्रमुख दर्रे हैं, जैसे अरुणाचल प्रदेश से बनाएंगे हम, ये ऊपर करके यहाँ पे, या इसी मैप में अगर देखें, ये जो नीचे मैप है ये, तो इस मैप में अरुणाचल प्रदेश में एक दर्रा है बूमला, एक दर्रा है बोमडीला, दो दर्रे हैं यहीं पर हैं। ये बूमला और बोमडीला दोनों ही दर्रे अरुणाचल प्रदेश या कहें नॉर्थ ईस्ट या कहें कि भारत को ल्हासा यानी कि तिब्बत की राजधानी जो ल्हासा है उससे जोड़ने का काम करती है। तो बूमला या बोमडीला ये भारत को तिब्बत से जोड़ने का एक मार्ग प्रदान करती है, जो कि अरुणाचल प्रदेश पड़ता है। तो तीस शब्द इसका भी हो जाएगा और मैप में दिखा दिया, यानी तीन चार प्रश्न जो है तीन चार नंबर का हो सकता है ऐसे। बाकी तो बहुत अजीब अजीब शब्द है। अब देखें भारत के भूगोल से प्रश्न क्या पूछना है। भारत के भूगोल में भी कैसे कैसे प्रश्न जो मानव भूगोल से संबंधित हैं, जनसंख्या, आर्थिक भूगोल, जो बस्ती भूगोल है ना, बस्ती भूगोल है तो बस्ती भूगोल भी होता है, मानव एवं बस्ती भूगोल, जनसंख्या भूगोल, आर्थिक भूगोल, पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी तंत्र तो आ जाएगा उसमें खैर, हाँ, लेकिन इसमें भी है थोड़ा सा।
ये कौन सा भूगोल है? पारिस्थितिकी तंत्र, पर्यावरण ना
अब अब देखें इसमें ये पहला प्रश्न है, ये पहले बी, जलवायु परिवर्तन ने ऋतुओं की लय को अस्थिर कर दिया है, उदाहरणों एवं आनुभविक साक्ष्यों सहित टिप्पणी कीजिए।
थोड़ा नहीं किताब है यार।
यानी जो क्लाइमेट चेंज है वो ऋतु ऋतुओं की लय, यानी जैसे जाड़ा, गर्मी, बरसात, इसके लय को परिवर्तन कर दिया है जलवायु परिवर्तन ने। इसका भी रिसेंटली आप एग्जांपल देख सकते हैं, जो अमेरिका है, अमेरिका के पश्चिमी हिस्से पर पूरा एकदम वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़, वहाँ के हिस्से का रिकॉर्ड तोड़ दिया।
बारिश
उनचास डिग्री सेल्सियस वहाँ का तापमान हो गया था। जो वैंकूवर शहर है कनाडा का और अमेरिका के जो क्षेत्र है जहाँ पर लगता है पश्चिमी किनारे पर, वेस्ट पैसिफिक ओशन में, तो वहाँ पर उनचास डिग्री सेल्सियस तापमान हो गया था, जबकि वो भौगोलिक रूप से ठंडे इलाके में आता है अमेरिका, वो वाला क्षेत्र, लेकिन तापमान इतना बढ़ गया था। दूसरी ओर एक दूसरा एग्जाम्पल हम न्यूजीलैंड लें, इसी साल में न्यूजीलैंड में जो तापमान है वो खूब ठंडा हो गया था। न्यूजीलैंड में तापमान खूब ठंडा हो गया था, कोल्ड। जबकि भौतिक रूप से न्यूजीलैंड देखें तो मकर रेखा पर स्थित है, मकर, मकर रेखा के आसपास में स्थित है। मकर रेखा ऑस्ट्रेलिया काटते हुए जाती है, मकर रेखा के जस्ट नीचे है। यानी कि भौगोलिक रूप से देखें तो जो स्थिति कर्क रेखा पे होती है वो मकर रेखा पे होती है। यानी जो भारत की क्लाइमेट है वो क्लाइमेट होगी ऑस्ट्रेलिया की, यानी कि न्यूजीलैंड की भी। यानी कि गर्मी ठंडी बरसात लगभग समान जैसा रहेगा, एक जैसा। लेकिन यहाँ पे ठंडी जो है खूब बढ़ गई थी, रिकॉर्ड तोड़ दिया था। ऐसे ही इसी साल का एग्जाम्पल अगर लें, कह रहा है ना आनुभविक साक्ष्य, यानी कि वो साक्ष्य जो आपने अनुभव किए हैं। 2021 में ही देखें चाइना में पिछले सैकड़ों सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया बारिश का। और इन सब का कारण वैज्ञानिकों ने क्या बताया? बताया जलवायु परिवर्तन, क्लाइमेट चेंज। ऐसे ही ग्लेशियर्स पिघल जा रहे हैं। ग्लेशियर्स पिघलने के पीछे कारण क्या है कि ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है। ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है तो इससे क्लाइमेट चेंज हो रहा है और इसका सीधा सीधा प्रभाव जो है हमें दिखाई पड़ता है। तो इस पर लिखा जा सकता है डेढ़ सौ शब्दों में। हम्म? अगला, ग्रामीण भारत में प्रदूषण घटाने के लिए फसल अवशेष प्रबंधन की विधियों की विवेचना कीजिए।
जैविक खेती।
Discuss the methods of crop residues residue management in rural India to reduce pollution. जिसे गांव में प्रदूषण जो हो रहा है वो खेती जो फसल के अवशेष हैं, इसमें एक शब्द बड़ा बढ़िया लिखा है, फसल अवशेष प्रबंधन। यानी जब धान काट लेते हैं, गेहूं काट लेते हैं, तो उसके बाद जो फसल के अवशेष बच जाते हैं, पराली जिसको बोलते हैं, उसका प्रबंधन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ग्रामीण भारत में प्रदूषण घटाना है, अगर प्रदूषण को रिड्यूस करना है, तो इसके लिए हमें फसल अवशेष प्रबंधन पर विचार करना पड़ेगा। उसकी जो विधियाँ हो सकती हैं, तरीके हो सकते हैं, उस पर विचार करना पड़ेगा। उदाहरण में जब राजस्थान, उधर हरियाणा, पंजाब में जब पराली का दहन होता है तो उसका प्रभाव हमें गाजियाबाद, दिल्ली तक दिखाई पड़ता है। और मेन इसमें दिक्कत आती है क्या, पराली का प्रबंधन हो नहीं पाता है। और इसमें विधि कौन सा प्रयोग किया जा सकता है? कुछ ऐसी विधि, हम कुछ ऐसा आ, ऐसा कुछ इनोवेशन हुआ भी है।
उसको पानी के साथ सड़ाने की
हाँ, सड़ाने के लिए, यानी कुछ ऐसे खाद जो क्या, क्या बोलते हैं उसको, कुछ ऐसे किण्वन जिसको बोलते हैं, कीड़े।
उसमें अगर गोबर डाल के उसे जोतने से वो सड़ने की प्रक्रिया तेज़ हो जाती है उसमें।
हम्म। कुछ ऐसे कीड़े या दवाई का ईजाद कर रहे हैं जो कि उस फसल के अवशेष में डालें, खेत में डाल दें और पानी भर दें, तो दस दिन के अंदर में सड़ा करके एकदम उसको प्लेन कर दें। तो ऐसा हम कुछ इनोवेशन कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम फसल के अवशेष का प्रबंधन कर सकते हैं। विधि क्या हो सकती है
एक चीज़ और अगर जब नहीं मुझे कुछ पता नहीं है फ़िलहाल।
इसके अलावा? और विधि क्या हो सकती है? एक तो विधि हो सकती है कि हम ऐसी टेक्नोलॉजी को इनोवेट करें जिससे कि फसल की पराली को, अवशेष को हम जल्दी से उसको ख़त्म कर सकें।
जब बड़ी
दूसरा तरीका ये हो सकता है,
जब बड़ी मशीनों मशीन एक जगह इकट्ठा करती हैं उसकी पराली को तो हम उसको इकट्ठा करके किसी भी जैविक खाद के लिए परिवर्तन करने के लिए गड्ढा वड्ढा बना के उसमें अपना कर सकते हैं जैविक खाद में परिवर्तन।
जैविक खाद, ये ये बात बिल्कुल सही कही अभिषेक जी ने आपने। जैविक खाद के रूप में जो है उसको परिवर्तित कर सकते हैं कि सारे फसल की पराली को काट दिए, काटने के बाद बड़ा सा गड्ढा बना करके उसमें पाट दिए
हम्म।
और एक साल बाद निकाले, बढ़िया खाद बन गया। लेकिन लागत वाली दिक्कत में आ जाती है। लागत वाली दिक्कत क्या, अगर किसानों को पराली को सड़ाना ही होता तो वो मशीन से फसल को क्यों कटवाते हैं? वो हाथ से मैनुअली फसल को कटवाते हैं। उनका तो लागत दोगुना हो गया। एक लागत तो मशीनों से उन अपने अनाज को निकालिए और दूसरा लागत फिर से उसको कटवा करके निकाले।
कटवाते तब भी तो लगता है यार मजदूरी।
वही चीज लागत जो है ना, इसमें मेन मेन दिक्कत जो है लागत का है।
और अगर एक बार इधर लागत लगती उसके बाद की जो फसल होती उसमें फर्टिलाइज़र कम कम करता पड़ता है। अस्सी बीस का प्रतिशत होता है अनुपातिक अगर फ़ायदे की बात हो तो अस्सी प्रतिशत फ़ायदा होता है इससे जैविक खाद को प्रोड्यूस करने से। तो हमें उस पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए।
जैविक खाद पे बिल्कुल सहमत हैं, जैविक खाद पर बहुत ज़्यादा फोकस करना चाहिए। इसके लिए सरकार जो है, गवर्नमेंट, हमारी गवर्नमेंट इस चीज़ पे फोकस कर सकती है कि जहाँ पर पराली प्रबंधन की समस्या होती है उनको कुछ इंसेंटिव्स दें। जैसे मेन दिक्कत लागत वाली आती है, कॉस्टिंग का। वहाँ के किसानों को वहाँ की सरकार जो है कुछ पैसा दे सकती है कि अगर आप दस बीघे का प्रबंधन खत लेते हैं, जैविक खाद बना लेते हैं, तो हम आपको पाँच हज़ार रुपये खाते में भेज देंगे। तो इससे ये होगा वो आ, उनको प्रेरणा मिलेगी, उनको हानि नहीं होगा और दूसरा उनको लाभ होगा।
प्रेरणा मिले। और सबसे अच्छी बात है कि अभी हाल ही में खबर फैल रही है बुंदेलखंड में उत्तर प्रदेश के वहाँ जैविक खाद बहुत दस हज़ार एकड़ ज़मीन के लिए जैविक खाद प्रोड्यूस किया गया है। और सबसे बड़ी बात इसमें झांसी सबसे आगे है, जिसे बहुत पिछड़ा माना जाता था। और खाद के लिए वो सबसे आगे झांसी, ललितपुर बा बांगा, बांदा और महोबा, ये चार डिस्ट्रिक्ट्स में बहुत तेज़ी से जैविक खाद फसल की जा रही है।
पांदा, महोबा डिस्ट्रिक्ट से।
यही सब लिख सकते हैं हम इसमें।
अब अगला प्रश्न देखें, जम्मू एवं कश्मीर के लोगों की प्रादेशिक आकांक्षाएं यानी रीजनल एस्पिरेशंस का राज्य के पुनर्गठन के माध्यम से पूरी हो पाई है। यानी प्रधानमंत्री श्री मोदी जी ने 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर राज्य पुनर्गठन अधिनियम लेकर के आए, जिसके तहत जम्मू कश्मीर को बांट करके दो UTs, first Jammu Kashmir with legislature and second Ladakh union territory without legislature बनाए। तो प्रश्न में यह है कि जम्मू कश्मीर के लोगों की जो आकांक्षाएं, एस्पिरेशंस, इच्छाएं हैं, टारगेट्स हैं, गोल्स हैं, उसको अचीव करने के लिए, जो प्रादेशिक आकांक्षाएं हैं उनको अचीव करने के लिए राज्य के पुनर्गठन ने एक भूमिका निभाई है। तो इसका आंसर हम थोड़ा-थोड़ा पॉलिटी और ज़्यादा मात्रा ज्योग्राफी से लेकर के कर सकते हैं। जैसे जम्मू कश्मीर के लोगों की प्रादेशिक आकांक्षाएं क्या हो सकती हैं?
स्वतंत्रता,
स्वतंत्रता,
समानता,
समानता,
स्वाधीनता।
स्वाधीनता। तो ये तो सही बात है, ये सारे सारे रीजनल एस्पिरेशंस हैं उनके, क्योंकि जम्मू कश्मीर में रहने वाले नागरिकों के साथ भारत की सरकार तो समान बर्ताव करती है, लेकिन जम्मू कश्मीर की सरकार वहाँ पे समान बर्ताव नहीं करती थी। वो जम्मू कश्मीर के नागरिकों को एक जम्मू कश्मीर का नागरिक का दर्जा देता था और वहाँ के नागरिक भारत के भी नागरिक कहलाते थे।
उसके दो तीन रीज़न हैं। पहले तो पीओके,
पीओके
दूसरा सी जियांग प्रांत जिस पे कब्जा है चाइना का, उसके बाद L A C line of actual control.
जी, control
इस वजह से कश्मीर वाले खुद समझ नहीं पाते कि वह असल में किस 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 तरफ उनकी ज़्यादा पृष्ठभूमि है।
जी, मतलब कि
और जो यहाँ के हैं उन पे अत्याचार हो जाता है।
मतलब री उनकी जो वो है भौगोलिक स्थिति जो है, इधर से पीओके, इधर से ये बीच में थोड़ा सा हिस्सा रह जाता है और फिर इधर से आतंकवाद भी फैलता रहता है, ऊपर से इनके साथ वहाँ की सरकार भेदभाव करती थी, तो इसके कारण इनके रीजनल एस्पिरेशंस पूरी नहीं हो पा रही थी। यहाँ पे जो है सेब, केसर Tourism industry, Ladakh solar energy का बहुत बड़ा सेंटर सेंटर बन रहा है इस समय, जब से वहाँ पे नया ये सब आया, लाया गया है, बन रहा है।
केंद्र है। हाँ।
वहाँ पे बौद्ध धर्म का बहुत बड़ा प्रसार है, बौद्ध धर्म के बहुत सारे मठ वगैरह वहाँ पर हैं लद्दाख में। लद्दाख को जो है छोटा तिब्बत भी कहा जाता है, मिनी तिब्बत भी कहा जाता है। तो उनकी रीजनल एस्पिरेशंस कितनी ज़्यादा होंगी। जम्मू कश्मीर में हिंदुओं का है, जम्मू में हिंदुओं का है, कश्मीर में मुसलमानों का है, लद्दाख में जो है इस इनका बौद्धों का है।
बौद्ध का
टूरिज़्म इतना, इतनी सारी संभावनाएँ थी इस जम्मू कश्मीर राज्य में, भारत के मुकुट में, वो सारी सारी वो सारी सारी मर गई थी।
नल्ला पाकिस्तान।
नल्ला पाकिस्तान जो है भेज कर आतंकवाद भेज करके वो असंतुलन कर देता था, चीज़ें ख़राब करता था।
यही मेन रीज़न था ना कि जम्मू कश्मीर को यूटी बनाने का, दो राज्य में वो दो केंद्र शासित प्रदेश में परिवर्तन करने का।
जम्मू कश्मीर में पहले था मुख्यमंत्री शासन करते थे। यूटी बनाने का मेन कारण होता है कि केंद्र का सीधा वहाँ पे नियंत्रण हो जाए, दिल्ली दिल्ली नियंत्रण करेगी।
दिल्ली नियंत्रण रहे।
अब अगला प्रश्न देखें, जनजातीय उपयोजना, जनजातीय उपयोजना के अंतर्गत संरक्षित क्षेत्रों यानी कंजर्व एरियाज, कंजर्व्ड एरियाज, जनजातीय उपयोजना के अंतर्गत संरक्षित क्षेत्रों की पहचान सहित उनकी समस्याओं के समाधान हेतु आरंभ किए गए कार्यक्रमों की विवेचना कीजिए। इसमें कुल मिलाकर के ऐसी सभी योजनाओं को हमें उल्लेख कर देना है जिससे कि जनजातीय क्षेत्र में रहने वाले लोगों की जो पहचान है, उनकी आइडेंटिटी है, उनकी समस्या का <clears throat> उनकी समस्या का समाधान हो सके। जैसे कि जैसे कि जनजातीय क्षेत्र में कौन कौन से क्षेत्र आएंगे, राज्य झारखंड, मध्य प्रदेश में कोल भील जनजाति रहती है,
जनजाति मतलब जो अलग अलग ये मानव जनजाति से थोड़ा भिन्न होते हैं उन्हीं को जनजाति।
उन्हें एक जनजाति जो अक्सर करके जंगलों, पहाड़ियों इन सब में रहते हैं, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में, लक्षद्वीप में, मध्य प्रदेश की भील जनजाति, ओडिशा की कोल जनजाति, मेघालय की खासी जनजाति, अरुणाचल प्रदेश की डाफला मिरी अबोर मिश्मी जनजातियाँ, ऐसे असम में जाजा जनजाति,
अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, फिर से अच्छा
जाजा एक्स ए एक्स ए,
जाजा असम की।
हाँ, तो ये सारी जनजातियों के इन पे कंट्रोल वहाँ के मुख्यमंत्री करते हैं, लेकिन नॉर्थ ईस्ट में कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पे एक
इन पे कंट्रोल किसका होता है?
एक संस्था गठन किया गया है। जैसे स्थानीय शासन होता है ना, रीजनल गवर्नमेंट, उसी प्रकार से एक स्थानीय स्वशासन टाइप का होता है कुछ बॉडी, उसका नाम ध्यान नहीं आ रहा है, तो वो गवर्न करती है वहाँ के एरिया को। कुछ जैसे चार पांच डिस्ट्रिक्ट में ऐसा है, सभी जगह नहीं है। और कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जो संविधान की पांचवी और छठी अनुसूची में उसको संरक्षित किया गया है, संरक्षित श्रेणी में लाया गया है, जैसे मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर, ये जो राज्य हैं, Tripura, A M T M, A M T M, Assam, Meghalaya, Tripura, Mizoram, Assam, Meghalaya, Tripura, Mizoram, तो इन राज्यों को संरक्षित किया गया है।
त्रिपुरा। hmm.
तो उनके लिए उप योजनाएं क्या हम कह
ये एम टी एम को क्या कहा जाता है?
ये संरक्षित क्षेत्र हैं, तो इनके लिए योजनाएं क्या हो सकती हैं? जैसे नॉर्थ ईस्ट में जो भी चीज़ें वहाँ पे रीजनल चीज़ें फेमस हैं, बांस की चीज़ें बनी, बांस से बनी हुई चीज़ें, टोकरी, तरह तरह बहुत अच्छे अच्छे आइटम बनाते हैं, बहुत सुंदर सुंदर। वहाँ की जो बढ़िया कलरफुल डिज़ाइनर वाले कपड़े होते हैं, वो सारी चीज़ें, उन सबको हम प्रमोट कर सकते हैं वहाँ पे। ये सारी चीज़ें बता सकते हैं इसमें। अगला एक प्रश्न है, भारत में रंगों के आधार पर वर्गीकृत मृदा प्रकारों में विशिष्ट रासायनिक एवं खनिज विशेषताएं होती हैं, विवेचना कीजिए। यानी soil types of in in India classified on the basis of colour possess specific chemical and mineral characteristics, discuss.
कोयले की खान में हीरे की पहचान।
रंगों के आधार पर अगर हम देखें मिट्टी भारत में, एक हो सकती है लाल मिट्टी, एक हो सकती है काली मिट्टी,
काली मिट्टी ज्वालामुखी से मिलती है।
ज्वालामुखी उद्गार से,
खनिज के बाद इसमें रासायनिक बात और खनिज की बात की तो सबसे ज़्यादा ब्लैक सॉइल में खनिज मिलने के चांसेस होते हैं क्योंकि ये ज्वालामुखी से निकलती है।
ज्वालामुखी से निकलती हैं। तो लाल सॉइल, लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लैटराइट मिट्टी, पर्वतीय मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, इस बलुई मिट्टी।
बलुई मिट्टी बलुई मिट्टी कंकड़ी मिट्टी
दरअसल जो जलोढ़ मिट्टी होती है, जलोढ़ मिट्टी के कई प्रकार होते हैं।
उसी में कंकड़ी आ जाते हैं।
उसी में कंकड़ी आ जाएगा, दोमट आ जाएगा, भागर, भांगर, खादर, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी उसी में ही। तो उनके क्या विशेषताएं हो सकती हैं? लाल मिट्टी में किस चीज़ का उत्पादन हो सकता है, इसको हम लिख लें। फिर काली मिट्टी में हम कपास, गन्ना को उत्पादन कर सकते हैं।
गन्ना।
जलोढ़ मिट्टी में सारे जितने सीरियल्स वाले फसलें होती हैं,
सबसे अच्छा तो धान का फसल,
धान, गेहूं, हैं, ये सारी चीज़ें।
गेहूँ, सब्जियाँ।
तो उनकी क्या रासायनिक विशेषता है? जैसे कि जो काली मिट्टी होती है उसमें बेसाल्ट पाया जाता है। जलोढ़ मिट्टी में भी जो चीज़ें पाई जाती हैं, जैसे अलग अलग जिंक कुछ मात्रा में, ऐसे जो चीज़ें होती हैं वो सब हम हमें बताना है कि क्या चीज़ें होती हैं उसमें। अगला प्रश्न, भारत का औषधीय उद्योग, मेडिकल इंडस्ट्री, भारत का औषधीय उद्योग कच्चे माल के आयात पर निर्भर करता है। भारत चीन संबंधों के दृष्टिकोण से इस कथन का मूल्यांकन कीजिए। ये पूरी तरीके से करंट अफेयर्स पर आधारित प्रश्न है, करंट अफेयर पर आधारित प्रश्न है ये, क्योंकि जब वैक्सीन जो बनती थी भारत में, जिसका नाम जो वैक्सीन बनता था उसको बनाने के लिए जब शुरुआत में कोविड फैल रहा था उस समय एक आ, ये हम लोग बनाते थे, एक पैरासीटामोल टाइप गोली बनाते थे शुरुआत में, एकदम ध्यान हो तो।
जी।
अभी तो कोविशील्ड आ गया, कोवैक्सीन आ गया, जॉनसन एंड जॉनसन आ गया, फाइज़र आ गया, ये अपना रूस का जो स्पुतनिक फाइव आ गया,
अभी परसों में एक ठो निकला।
एक और नया निकल गया है जो कि डीएनए संश्लेषण के आधार पर बनाया गया है। लेकिन शुरुआत में भारत एक एक टैबलेट बनाता था जिसका नाम था हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन, जिसका निर्यात अमेरिका को बहुत सारे देशों को किया गया था, मैक्सिमम देशों को किया गया था।
मैक्सिमम देशों को किया गया।
तो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन को बनाने के लिए उसके ड्रग में एक कच्चे माल की ज़रूरत पड़ती थी, रॉ मटेरियल, और वो रॉ मटेरियल का ज़्यादातर हिस्सा हम चाइना से इंपोर्ट कराते थे। कुछ हिस्सा अमेरिका में भी से भी इंपोर्ट कराते थे, लेकिन ज़्यादातर हिस्सा हम चाइना से इंपोर्ट कराते थे। उस रॉ मटेरियल का नाम ध्यान नहीं आ रहा है। तो उस समय ये चीज़ बहुत ही चर्चा में विषय बना हुआ था कि भारत को औषधीय उद्योग में अगर आगे बढ़ना है तो कच्चे माल की कमी को पूरा करना पड़ेगा, भारत चीन संबंधों में जो है खटास जो है उसको दूर करना पड़ेगा। तो ये करंट अफेयर से रिलेटेड प्रश्न था, यानी अंतर्राष्ट्रीय संबंध वाला प्रश्न भी इसमें पूछ सकता है हमारे ज्योग्राफी ऑप्शनल के पेपर में। फिर एक प्रश्न, भारत ने निजी क्षेत्र या प्राइवेट सेक्टर के लिए अपने अंतरिक्ष को उपग्रह आधारित गतिविधियों हेतु खोल दिया है। भारत ने निजी क्षेत्र के लिए अपने अंतरिक्ष को उपग्रह आधारित गतिविधियों के लिए खोल दिया है। प्रमुख सुरक्षा दुश्चिंताओं को इंगित करते हुए इनके निहितार्थों का समालोचनात्मक परीक्षण कीजिए। जीएस पेपर थ्री में, जीएस पेपर थ्री में जो ये है अपना साइंस एंड टेक्नोलॉजी, उसमें से एक आध प्रश्न तो आ ही जाता है हर साल, जो स्पेस से हो, अंतरिक्ष से हो, इन सबसे रिलेटेड। लेकिन ऑप्शनल पेपर में भी एक प्रश्न या दो प्रश्न हर साल आ ही जाता है जो स्पेस वगैरह से रिलेटेड हो, तो ये उससे संबंधित है।
कौन क्या है भारत के उपग्रह? सोम, मंगल मंगल ना?
भारत का उपग्रह चंद्रमा, मतलब पृथ्वी का उपग्रह चंद्रमा।
अच्छा, पृथ्वी का चंद्रमा।
अगला प्रश्न, भारत के तिलहन उत्पादक क्षेत्रों की पहचान कीजिए। कहाँ कहाँ पे तिलहन का उत्पादन होता है, यानी कि ऑयल सीड्स। साथ ही खाद्य तेल उद्योग को प्रोत्साहित करने वाले उपायों की विवेचना कीजिए। ये प्रश्न इसलिए पूछा गया होगा क्योंकि 2019-20 के समय में क्या था कि 2019 में ही आया था जम्मू कश्मीर वाला विधेयक, तो इसके विरोध में तीन देश प्रमुख रूप से थे। एक पाकिस्तान विरोध कर रहा था, चाइना विरोध कर रहा था और तीसरा एक देश था वियतनाम।
वियतनाम क्यों?
वियतनाम एक मुस्लिम मेजोरिटी कंट्री है जो जिसका संबंध चाइना से और पाकिस्तान से अच्छा माना जाता है। तो वो इस बात का विरोध कर रहा था कि ये गलत है, श्री मोदी जी ने गलत कर दिया। तो हम वहाँ से मंगाते थे पाम ऑयल, वियतनाम से, मलेशिया से, यहाँ सबसे मंगाते थे पाम ऑयल। तो जब देखिए हमारे हमारे आंतरिक मामले में दखल कर रहे हैं तो हमने पाम ऑयल को इंपोर्ट कराना बंद कर दिया। इसके अलावा हमारे देश में तिलहन, हाँ,
खुद खुद से प्रोड्यूस करना शुरू कर दिया महाराष्ट्र या मध्य प्रदेश में कहीं।
हमारे हमारे देश में तिलहन की बहुत ज़्यादा कमी है, तिलहन की बहुत ज़्यादा कमी है। हम बहुत सारा मस्टर्ड ऑयल और पाम ऑयल वगैरह जो हैं दूसरे देशों से, एक तो एनर्जी वाला ऑयल, दूसरा वो है जो खाने योग्य ऑयल सीड्स हैं, उनको हम इंपोर्ट कराते हैं,
कुल मिला के हम लोग जितने प्रकार के ऑयल होते हैं सबको इम्पोर्ट कराते हैं।
इंपोर्ट कराते हैं और उसका हमें बहुत सारा जो है पैसा उसके लिए खर्च करना पड़ता है,
हमारी आर्थिक रिजर्व खत्म हो जाती है सब।
ख़त्म हो जाता है। तो इसमें तो पहला तो परिचय बता दिए ऐसा तीस चालीस शब्द में। फिर तिलहन उत्पादक क्षेत्र कौन कौन से हैं इसकी पहचान कीजिए। तिलहन में एक तो यूपी भी है, मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश दलहन के लिए फेमस है वैसे, राजस्थान मोटे अनाज के लिए फेमस है, महाराष्ट्र तिलहन के लिए है, और थोड़ी थोड़ी मात्रा में देखें तो सब जगह पर है तिलहन।
लेकिन इतना नहीं कि उसे इम्पोर्ट या एक्सपोर्ट कराया जा सके।
नहीं नहीं, अब कह रहा है कि खाद्य तेल उद्योग को, इस इंडस्ट्री को हम कैसे प्रमोट कर सकते हैं। तो इस इंडस्ट्री को अगर प्रमोट करना है तो सबसे पहला उपाय ये है कि हमें तिलहन की फसलों का जो एरिया है एरिया को और ज़्यादा फैलाना पड़ेगा, ज़्यादा क्षेत्र में हम उत्पादन करें। हमें अपने क्रॉप पैटर्न में चेंज करना पड़ेगा। हम पुरानी प्रकार की फसलें बोने के आदी हो गए हैं, गेहूँ धान यही बोते हैं। क्रॉप पैटर्न में अगर हम चेंज करेंगे तो हमें बहुत फ़ायदा होगा इससे। क्रॉप पैटर्न चेंज करने से ही उत्पादन तुरंत धड़ाक से बढ़ जाता है जब कोई नई फसल बोते हैं तो, और उसमें मूल्य भी ज़्यादा मिलता है। और तीसरा, सरकार जो है किसानों को प्रोत्साहन राशि दे सकती है, उनके लिए योजनाएं बना सकती है। अगला क्वेश्चन, भारत में परिवर्तनशील ग्रामीण लोकगृहों को एक तर्कयुक्त तर्कयुक्त भौगोलिक विवरण दीजिए। Give a reasoned geographical account of changing rural folk houses in India. घर बनाने की कला जो अलग अलग क्षेत्र में है, जैसे कि नॉर्थ ईस्ट में देखें घर बनाने की अलग कला है, वो बम्बू के पिलर बना करके उसके ऊपर रहते हैं क्योंकि वहाँ पे बाढ़ वगैरह ज़्यादा आ जाता है तो अस्थायी रूप से घर बना के रहते हैं।
कश्मीर में अलग टाइप की वहाँ त्रिकोण टाइप का बनाते हैं।
क, हाँ, कश्मीर में अपना अलग टाइप घर बनाने की परंपरा है। तो ये सब हम उस लिख सकते हैं फोक हाउसेस। यानी कितना इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये, आता नहीं है मतलब लेकिन इंटरेस्टिंग लग रहा है। अगला प्रश्न, सीमावर्ती क्षेत्र विकास एक महत्वपूर्ण राष्ट्रीय प्राथमिकता है। सीमावर्ती क्षेत्र विकास यानी जितना सीमावर्ती से संबंधित राज्य हैं उन सब का विकास बहुत ज़्यादा जरूरी है स्ट्रेटजिक पॉइंट ऑफ व्यू से। और चूंकि सीमावर्ती क्षेत्र में जो लोग रहते हैं उनका विकास थोड़ा सा अवरुद्ध हो जाता है, तो उस पर हमें ध्यान देने की जरूरत है। राष्ट्रीय प्राथमिकता होनी चाहिए हमारे। और शांतिपूर्ण सीमाओं के लिए आवश्यक स्थिति स्थिति स्थापक कदम क्या हो सकते हैं, यानी वहाँ पे हम कैसे पीस मेंटेन कर सकते हैं। इसके लिए एक संस्था काम कर सकती करती है, बी आर ओ, क्या बोलते हैं उसको, border road organisation, B R O. एक तो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, वो बी आर आई स्कीम है चाइना की। हमारा भारत में एक संगठन है B R O, belt border road organisation करके है ना, सीमा सड़क संगठन। तो सीमावर्ती क्षेत्र में वो सड़क का निर्माण करती है। जैसे इसका एग्जांपल देखें, लद्दाख में भारत के सबसे ऊंचे स्थित दर्रा उमलिंगला दर्रा पे एक रोड बना रहा है। तो स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से it is important to make a road near borders. अगला प्रश्न, बच्चों में बच्चों में रुद्ध विकास एवं क्षय रोग खाद्य असुरक्षा के प्रमुख परिणाम हैं। इन समस्याओं यानी खाद्य असुरक्षा से रोग हो सकते हैं। कौन सा? रुद्ध विकास यानी कि स्टंटिंग। स्टंटिंग माने कि उनका बाढ़ ना होना, नाटापन हो जाना, वो है रुद्ध विकास, स्टंटिंग। और क्षय रोग, क्षय रोग मतलब है वेस्टिंग, वास्टिंग, वास्टिंग मतलब जो होता है शरीर के विकास से संबंधित चीज़ें हैं। तो ये कैसे हो रहा है, बहुत सारे लोग हमारे बात में स्टंटिंग है, बहुत बड़ी संख्या है इसकी, डाटा जो हर साल आते रहते हैं, तो हमें बताना है इससे। फिर अगला प्रश्न, आवश्यक वस्तु संशोधन बिल 2020 का लक्ष्य कृषि उपजों के उत्पादन। आवश्यक वस्तु संशोधन बिल 2020 में आया था जब बहुत सारा कोरोना वायरस बढ़ रहा था ना, तो उसमें क्या जो आवश्यक वस्तुएं थी, एक 1955 में कानून आया था आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955, उसमें श्री नेहरू जी ने ये प्रावधान किया था कि जो बहुत ही आवश्यक चीज़ें हैं, डेली लाइफ की चीज़ें हैं ना, डेली लाइफ की चीज़ें हैं, उनको हम इस सूची में जब डाल देंगे तो इससे क्या होगा, उस सामान को स्टोर करना ज़्यादा मात्रा में गैर कानूनी बना दिया जाएगा। ऐसे जब कोरोना बढ़ा तो इस समय पीपीई किट, मास्क, सैनिटाइज़र ये बहुत ही आवश्यक वस्तु हो गए थे। अगर काला बाजारी करने वाले लोग इसका जमाखोरी करते तो इसका दाम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता, जबकि है ये बहुत आवश्यक चीज़। तो 2020 में एक संशोधन किया,
हाँ काला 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 धन हो ही रहा था। बहुत लोग ने किए किए।
काला बाजारी हो ही रही थी। हम्म, तो इसीलिए श्री मोदी जी ने इसमें संशोधन किया और कहा सैनिटाइजर, मास्क, इन दो चीज़ों को, ये संशोधन सिर्फ दो चीज़ों के लिए किया गया था, मास्क, सैनिटाइजर, हाँ, इन दो चीज़ों के लिए, इन दोनों को आवश्यक वस्तु के सूची में ये डाल दिए थे, एसेंशियल कमोडिटीज़ बोलते हैं, उसमें डाल दिए थे।
दो गज की दूरी।
यानी अब इन चीज़ की अगर काला जमाखोरी होगी, गैर कानूनी होगा, जुर्म, उस पर जो भी कानूनी कार्रवाई होगी किया जाएगा। तो वही है इसमें कि आवश्यक वस्तु संशोधन बिल 2020 का लक्ष्य कृषि उपजों के उत्पादन, आपूर्ति, वितरण को नियंत्रण मुक्त करना है, इसके क्षेत्रीय परिणामों को सम... अच्छा, एक तो एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट में संशोधन होता 2020 में, इस चीज़ से रिलेटेड तो था ही, मास्क सैनिटाइजर को डाल दिया गया था, लेकिन जो तीन फार्म बिल आए हैं एमएसपी संबंधित, यू जो है इससे एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट से संबंधित बिल आया है, तो ये उस वाले बिल से संबंधित है। इसके ऊपर हमने ढाई घंटे वीडियो बनाया है, सारी चीज़ें इसमें बताए हैं, ये सारी चीज़ें क्या हैं, तो इसको छोड़ने में। अगला प्रश्न फटाफट, पंचायती राज जो उन्नीस सौ बानबे उन्नीस सौ तिरानबे में संशोधन किया गया था, बहत्तरवां और तिहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत पंचायती राज व्यवस्था को लाया गया था, जिसका उल्लेख संविधान की अनुच्छेद 40 में इसका उल्लेख किया गया है। तो उस पंचायती राज की सफलता लोगों की आधार स्तर पर सार्थक सहभागिता पर निर्भर करती है। यानी पंचायती राज तभी सफल हो सकेगी जब स्थानीय लोग जो है उसमें सहभागी सही तरीके से करेंगे। अगर स्थानीय लोग उसमें भाग नहीं लेंगे तो ये फेल हो जाएगा, क्योंकि इसका मेन मकसद है रीच स्थानीय स्तर पर स्वशासन को बनाए रखना। अगला प्रश्न, भारतीय कृषि को, इंडियन एग्रीकल्चर, भारतीय कृषि को नीम लेपित यूरिया यानी नीम कोटेड यूरिया, जो यूरिया होता है उसमें नीम का लेपन किया जाता है, नीम कोटेड यूरिया योजना से होने वाले लाभों को स्पष्ट कीजिए। श्री मोदी जी ने कहा था कि नीम कोटेड यूरिया जो है एकदम कंपलसरी कर दिया था, तो इसके क्या लाभ होते हैं ये हमें बताना है। करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन था ये। दरअसल होता क्या है कि जब यूरिया को हम खेत में डाल देते हैं तो वो बहुत तेज़ी से घुल जाता है पानी में। जब बहुत तेज़ी से घुल जाता है तो जो न्यूट्रिएंट्स उसके होते हैं वो पेड़ों को जल्दी से मिल नहीं पाते हैं, वो बह जाते हैं इधर उधर। नीम कोटेड यूरिया से ये होता है कि उसमें नीम लगा रहता है, मतलब नीम का कोट किया रहता है, जिससे वो धीरे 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 करके पिघलता है, अचानक तड़ाक से नहीं पिघल जाता है, धीरे धीरे करके पिघलता रहता है। और यूरिया डायरेक्ट डालेंगे तो उससे मृदा प्रदूषण होगा, लेकिन नीम कोटेड यूरिया डालेंगे तो मृदा प्रदूषण की संभावना थोड़ी सी कम होगी। इसके बहुत सारे लाभ हैं, वो एक अलग मुद्दा है, टॉपिक है। नहर सिंचाई ने, कैनाल इरिगेशन, नहर सिंचाई ने भारत में एकल सस्यन को जन्म दिया है। उपयुक्त उपयुक्त उदाहरणों के सहित व्याख्या कीजिए। यानी नहर की सिंचाई जैसे सबको मैं
इंदिरा गांधी वाली कैनाल की बात बता रहे हैं।
इंदिरा गांधी कैनाल जो कि भारत की सबसे लंबी कैनाल है, जो कि
राजस्थान से गुजरात।
जो कि हरियाणा में जो सतलज बहती है, सतलज से निकाला गया है, भाखड़ा नांगल परियोजना बनाई गया है, वहाँ से निकलती है और राजस्थान को सिंचित करती है। सिंचित क्षेत्र में हरियाणा है, राजस्थान है और दिल्ली भी है, तीन राज्य को सिंचित करती है।
गुजरात नहीं है।
नहर सिंचाई ने किस प्रकार से एकल सस्य यानी एक ही प्रकार की खेती को प्रमोट किया है, इस पे हमें बताना है। इसके बहुत सारे नुकसान हैं। नहर की सिंचाई करने से तो मतलब अच्छा है, इरिगेशन वो क्या बोलते हैं, आ, हाँ वो फैसिलिटी मिलती है तो प्रोडक्शन बढ़ता है, लेकिन एक प्रकार की फसलों पर जोर ज़्यादा हो जाता है तो इससे पर्यावरणीय नुकसान होता है।
फैसिलिटी मिल रही है सबको। कौन सी फसल? धान।
धान हो गया, गेहूँ हो गया, कोई भी चीज़ें हो गई, एक ही प्रकार की फसलें बोएंगे, अगर उसमें क्रॉप चेंज नहीं करेंगे तो खेत जो है ना उसकी उर्वरता घट जाती है फिर।
मोनोक्रॉपिंग बोलते हैं इसको। फिर प्रश्न, प्रकृति में प्रकृति में वृद्धिमान पारिस्थितिक पद चिन्हों का, प्रकृति में वृद्धिमान पारिस्थितिक पद चिन्हों का प्रतिरूप असमान है, यानी the pattern of growing ecological footprints is uneven in nature. Ecological footprint, जैसे एक होता है कार्बन फुटप्रिंट, यानी कार्बन की मात्रा बहुत ज़्यादा निकलना, तो इकोलॉजिकल फुटप्रिंट जो है इसका बढ़ाव वो प्रकृति में अलग अलग जगह पे अलग अलग है। Analyse with reference to land resource in India, Bharat के संदर्भ में बताना है कि ये क्या मतलब बताना है इसके बारे में। अगला, भारत के प्रजनक एवं पराश्रयिक नगरों की चुनौतियों की पहचान कीजिए, उनके संभावित उपचार बताइए। प्रजनक पराश्रित नगर, identify challenges faced by generative and parasitic towns in India and their possible remedies. अगला प्रश्न, विकास में प्रादेशिक विषमता को घटाने हेतु भारत में डिजिटल विभाजक का त्वरित निवारण आवश्यक है। Digital divide in India needs quick redressal to reduce regional disparity in development, elaborate with suitable examples. अगला बहुत ही इंटरेस्टिंग है, हिमालय में हिमस्खलन, हिमालय में हिमस्खलन एक प्रमुख खतरा है, इसके कारण तथा प्रशमन उपाय क्या हैं? Avalanche is a major hazard in the Himalayas, what are its cause and mitigation measures. Bharat में जनांकिकीय संक्रमण की प्रक्रिया एक समान नहीं है। भारत में जनांकिकीय संक्रमण की प्रक्रिया एक समान नहीं है। जैसे आ, इसके चार चरण हैं, जनांकिकीय संक्रमण के सिद्धांत में चार चरण हैं। पहले चरण में होता है कि जनसंख्या बहुत तेजी से बढ़ती है और बहुत तेजी से मरती है। दूसरे चरण में होता है कि जनसंख्या बहुत तेजी से बढ़ती है लेकिन धीरे धीरे मरती है। तीसरे फेज में होता है कि जनसंख्या बढ़ती जाती है लेकिन मरने की दर कम होती जाती है। चौथे फेज में होता है कि जनसंख्या वृद्धि घटती जाती है और मरने की दर भी घटती जाती है। तो ये चार चरण होते हैं, इसके बारे में हमने चालीस मिनट का एक सेपरेट वीडियो बनाया है।
Link in bio.
तो जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत के संदर्भ में इस कथन को परीक्षण करना है, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये। The process of demographic transition is not uniform in India, बिल्कुल नहीं रहा है, एक समान नहीं रहा है इंडिया में। नाइनटीन ट्वेंटी वन को कहा जाता है कि जब वो वहाँ से द्वितीय चरण में प्रवेश किया था।
अगला प्रश्न, भारत के भूकंपी क्षेत्रों का सीमांकन करते हुए अत्यंत संवेदनशील भूकंपी क्षेत्रों में धारणीय मानव अधिवासों हेतु उपयुक्त हस्तक्षेप सुझाइए। यानी पहले तो जहाँ जहाँ पे भूकंप आते हैं उसका सीमांकन करना जरूरी है, मैपिंग करना जरूरी है। और दूसरी चीज़ जो है, कैसे हम वहाँ पे ऐसी प्रकार के घर हाउसेस बनाएँ जिससे कि सस्टेन कर सके सभी लोग, जैसे कि जापान करता है। अगला, ब्लू फ्लैग, ये करंट अफेयर्स क्वेश्चन है। ये ब्लू फ्लैग आइडेंटिफिकेशन दिया जा रहा था। ब्लू फ्लैग आइडेंटिफिकेशन मतलब होता है कि समुद्र के किनारे वाले वे शहर जिनको डेवलप करना है और मतलब साफ सुथरा करना है, इससे रिलेटेड। तो ब्लू फ्लैग प्रमाणित समुद्री तटों की विशेषताएं क्या होती हैं, करंट अफेयर्स से रिलेटेड है ये। भारत में समुद्र तटीय पर्यटन में उनके महत्व की क्या बातें हैं। अगला प्रश्न, नियोजित शहरों के चतुर्दिक विकसित नगरीय विस्तार के फलस्वरूप अनाधिकृत अधिवास प्रकट होते हैं। यानी urban sprawl around planned cities evolve leading to emergence of squatter settlements. Discuss the advantages and disadvantages of such outgrowth. यानी जहाँ पर भी नियोजित शहर होंगे उनके चारों तरफ विकसित नगरीय विस्तार होगा, जिसके फलस्वरूप अनाधिकृत अधिवास जो है वो प्रकट होते चले ही जाएंगे। ये भारत में देखा जा सकता है, दिल्ली में, मुंबई में, गाजियाबाद में भी, कोलकाता में भी ऐसे देखा जा सकता है। भारत में ग्रामीण नगरीय विभाजक के संदर्भ में श्रम शक्ति के संगठन की परिवर्तनशील प्रकृति का विश्लेषण कीजिए। Analyse the changing nature of workforce composition vis vis rural urban divide in India. दक्षिण चीन सागर, South China Sea, South China Sea जो, जो, जो कि जापान, चाइना, फिलीपींस इन सब देशों से घिरा हुआ है, जो कि यहाँ से दुनिया का वन थर्ड ट्रेड जो है इस वाले क्षेत्र से होकर के गुजरता है, जिस पर चीन अपना पूरी तरीके से दावा करता है। तो वही दक्षिण चीन सागर में भारत के आर्थिक, समुद्री एवं सामरिक हितों का वर्णन करना है। Describe the economic, maritime and strategic interest of India in South China Sea. अब, अब ये आगे एकदम लास्ट क्वेश्चन, भारत में रोजगार में कमी वाले प्रदेशों हेतु किस प्रकार के कौशल प्रोत्साहन कार्यक्रम प्रारंभ किए गए हैं, व्याख्या कीजिए। What kind of skill promotion programs have been initiated for job deficient region, regions in India? Explain. तो ये सारे सारे क्वेश्चन थे जो कि ज्योग्राफी ऑप्शनल का जो सेकंड पेपर है उससे रिलेटेड था। तो thanks for watching till the end. नमस्कार, जय हिंद।